यूएनटी की हमेशा से ये कोशिश रहती है कि जो भी जनता के मुद्दे हैं उनको सामने लाया जाए और हर मुद्दे पर चर्चा जो है वो की जाए। और आज का मुद्दा है जम्मू कश्मीर के अंदर daily wagers जो हैं उनका मुद्दा है, क्योंकि जम्मू कश्मीर और लद्दाख हाई कोर्ट ने जो कोर्ट के अंदर काम कर रहे daily wagers थे उन्हें पक्का करने के आदेश जो हैं वो जारी किए और इससे एक उम्मीद जो है वो बाकी विभागों के जो daily wagers हैं उनमें भी जो है वो जगी है कि वो भी अब पक्के होंगे, क्योंकि हर बार उन्हें आश्वासन दिए जाते थे। ज़्यादा बातचीत ना करते हुए सीधा हम डिबेट को शुरू करते हैं, क्योंकि आज ये डिबेट जो है आ, मैंने अपने साथ दो पत्रकार जो हैं उन्हें जोड़ा है, इनके साथ आज हम डिबेट करेंगे, क्योंकि ये दोनों लोग जो हैं विशाल और वरुण daily wagers को काफ़ी लंबे समय से जो हैं वो कवर करते हुए आए हैं। और हालांकि पत्रकार जो हैं वो किसी को सपोर्ट नहीं करते हैं, लेकिन यहाँ पर मुझे लगता है कि तमाम पत्रकार भी ये चाहते हैं कि अब इन daily wagers को जो है वो पक्का कर दिया जाए। मेरे साथ बातचीत करने के लिए विशाल मौजूद हैं। विशाल, स्वागत करूँगा आपका भी।
जी, शुक्रिया।
वरुण, आपका भी स्वागत करूँगा मैं सबसे सबसे पहले विशाल आपकी तरफ चलते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया।
देखिए, जब हमें कहीं से इंसाफ नहीं मिलता तो हम कोर्ट की तरफ जाते हैं और कोर्ट ने जो कोर्ट के अंदर daily wagers काम कर रहे थे उनके लिए एक आदेश जारी किया कि इन्हें पक्का किया जाए, क्योंकि कोर्ट को भी लगा कि इन्हें पक्का किया जाना चाहिए, कोर्ट को तरस आ गया।
पक्का किया जाए।
आ, किस तरह से आप देखते हैं कि अब जो बाकी daily wagers हैं उनको किस तरह की उम्मीद अब जगी होगी?
देखिए, इसे एक आप रे ऑफ होप कहिए या फिर ये कहिए कि सामने रास्ता सामने है, क्योंकि अगर जुडिशरी एक बात को मानती है तो वो कानून भी बन जाता है। और अगर जुडिशरी को ये लगा कि उसके अपने इदारे में काम करने वाले जो 10 साल से ज़्यादा काम कर रहे हैं वो अब रेगुलराइज होने चाहिए, तो सवाल ये उठता है कि जो दूसरे डिपार्टमेंट हैं उनमें जो 15-15 साल से काम कर रहे हैं वो रेगुलराइज क्यों नहीं हो रहे? अब इसमें एक और बड़ी बात यह है कि जब आप इस मैटर को, आप जो daily wagers है, पीएचई के हैं, किसी के भी हैं, जब उस मैटर को आप कोर्ट में लेकर जाएंगे तो उन्हें किसी दूसरी जजमेंट का हवाला देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जो कोर्ट ने खुद अपने अपने घर में किया है वही कोर्ट को बताना है कि आपने अपने घर में ये किया, हमारे घर में ये चल रहा है, और आप जो है वो जुडिशरी हैं, आप फैसला सुनाइए कौन सही कौन गलत। तो जुडिशरी उस समय ये कभी नहीं कह सकती है किसी भी डिपार्टमेंट को कि आप इन्हें समय दीजिए, बल्कि जो आपने समय ज़ाया किया है आप उसका हिसाब दीजिए। तो यहाँ पर मैं ये कहूँगा कि एक बेंचमार्क, एक क्राइटेरिया सेट हो गया है कि 10 साल जो है, अगर कोई डिपार्टमेंट ये कहता है कि मेरा जो क्राइटेरिया है वो 7 साल था, क्योंकि इतना मुझे मालूम है कि जब ये लोग अपॉइंट हुए थे तो तब इन्हें 7 साल के लिए कहा गया था, आए तो 15-15 भी हो गए हैं। तो अगर जो अपने टाइमलाइन को क्रॉस कर चुके हैं, जो सेटिस्फैक्ट्री सर्विसेज दे रहे हैं, जो क्वालिफिकेशन रखते हैं, तो वो अब सीधा अगर कोर्ट जाते हैं और कोर्ट को कोर्ट का ही हवाला देते हैं, तो मुझे लगता है कि उनके लिए रास्ता आसान हो जाएगा और बहुत बेटर ये है। मैं ये कहूँगा कि कोर्ट ने एक रिस्पॉन्सिबिलिटी समझी, यहाँ से ये सीखने की ज़रूरत है कि कोर्ट को लगा कि मुझे रिस्पॉन्सिबिलिटी से अपने एम्प्लॉयज़ को कुछ देना चाहिए, लेकिन इन डिपार्टमेंट का क्या है?
आता हूँ विशाल, आता हूँ आपके पास। वरुण, कोर्ट को तरस आ गया, कोर्ट ने देखा, कोर्ट को लगा ये जो नेता हैं, जो एडमिनिस्ट्रेशन है, क्या आपको लगता है कि इन तक आवाज़ नहीं पहुंच रही है? जो हम लोग आवाज़ इनकी उठाते हैं एक लंबे सालों से, वो भी प्रदर्शन करते रहे हैं, मीडिया आवाज़ उठाता रहा है, मैं, आप, विशाल, बाकी जो हमारे मीडिया के साथी हैं सभी इसको लेकर आवाज़ उठाते रहे हैं। किस तरह से आप देखते हैं कि कोर्ट को लगा लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन और जो नेता इन्हें आश्वासन देते रहे उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ा?
देखिए, सबसे पहले मैं नेताओं की बात करूंगा। जितने भी daily wagers ये लगाए गए हैं, ये daily wagers नहीं है, ये वोट बैंक है। कांग्रेस की सरकार में कितने daily wagers जो है वो गैर तरीके से लगाए गए ये सब जानते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ वोट बैंक है, हर एक नेता का अपना लोकल वोट बैंक है। सारे ये जानते हैं कि हम किस तरह से इनको जो है वो डेली वेजेस को जो है पीएचई में लगाया गया या अन्य विभाग जो है वहाँ पर लगाया गया। और उसके बाद जब भाजपा की सरकार है तो भाजपा ने खुद ये माना है कि ये वोट को लेकर जो है वो कांग्रेस ने जो है वो इनको लगाया था। अब डेली वेजेस के पास अब एक उम्मीद थी भाजपा, क्योंकि भाजपा ने दावा वा, वादे किए थे जम्मू कश्मीर की जनता के साथ कि हम जो हैं वो जम्मू कश्मीर की युवाओं के साथ हैं, जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ हैं और हम डेली वेजेस को पक्का करेंगे। ये कब ये कब का था? जब जम्मू कश्मीर विधानसभा के चुनाव थे। और उसके बाद भाजपा ने अपनी सरकार बनाई, गठबंधन की सरकार बनाई पीडीपी के साथ। उसके बाद डेली वेजेस को ऐसा लगा कि अब भाजपा ही एक ऐसी पार्टी है जो हमें जो है वो पक्का करवा सकती है। लेकिन उन्होंने भी सिर्फ वोट बैंक की राजनीति के साथ इनको, इनको
एक एक, एक चीज़ मैं इंटरप्ट करूँगा आपको। आपने कहा कि ये राजनीति के लिए वोट बैंक के लिए लगाया गया था, लेकिन कुछ लोग हो सकते हैं, लेकिन बहुत से लोग जो हैं वो एक लीगल तरीके से भी लगे हैं।
बिल्कुल आपने सही कहा, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि सेवेंटी परसेंट लोग ऐसे हैं जो वोट बैंक का शिकार हुए हैं। और मैं अब भाजपा की बात करूँगा, रविंदर रैना जी का आपने भी इंटरव्यू किया था, विशाल ने भी किया और मैंने भी किया। उन्होंने क्या कहा कि मुझे मुख्यमंत्री बना दो, मैं पहली कैबिनेट में सारे डेली वेजेस पक्का पक्के कर दूंगा। भाई अगर आपकी केंद्र में आपकी सरकार है
कुल मिलाकर साफ संदेश देना चाहते हैं कि वोट दोगे तो पक्के होंगे, नहीं तो नहीं होंगे।
वोट दो, हम आपको पक्का करेंगे। ये क्या अगर आप मुख्यमंत्री नहीं बनोगे, अगर आपको बाई चांस नहीं बन पाए मुख्यमंत्री, तो क्या ये डेली वेजेस पक्के नहीं होंगे? साफ तौर से ये है कि वोट बैंक की राजनीति जो है वो खेली जा रही है।
बिल्कुल विशाल, जिस तरह से हाँ
सवाल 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 यहाँ पे मैं मैं वरुण की बात को ही आगे कैरी करना चाह रहा हूँ। सवाल ये है कि आपने कहा मुझे मुख्यमंत्री बनाओ, मैं आपको रेगुलराइज कर दूंगा, मतलब कि जस्टिस कहीं पर प्रिवेल नहीं करता, रूल कहीं पर प्रिवेल नहीं करता, लॉ कहीं पर प्रिवेल नहीं करता, प्रिवेल करती है तो सियासत कि मेरा काम होगा तो आपका होगा, अन्यथा आप जहां हैं वहीं रहेंगे। और इसीलिए इसीलिए आज कोर्ट ने जो किया उसने ये कहा,
विशाल, जो कोर्ट ने आज कहा है, क्या आपको लगता है कि इन नेताओं का जो ये वोट बैंक के लिए इस्तेमाल करने जा रहे थे इनको, उन, उनका भी थोड़ा दिमाग हिला जरूर होगा आज की हमने गलती कर दी इनको परमानेंट ना करते, क्योंकि अब अगर वो परमानेंट होते हैं तो क्रेडिट जो ये नेता लेने की कोशिश कर रहे थे सारी पॉलिटिकल पार्टी, उनको नहीं मिलेगा, क्रेडिट कोर्ट को जाएगा।
देखिए कोर्ट ने जो आज किया, मैं ये कहूँगा कि कोर्ट ने एक ऐसी चोट की है हर एक ब्यूरोक्रेट पर, हर एक ऑफिसर पर और पॉलिटिकल लीडर्स पर जो इन डेली वेजेस के साथ खेलने का काम कर रहे थे। दरअसल जो एक डेली वेजर अपने सीनियर के पास जाएगा, सीनियर कहेगा कि जो क्राइटेरिया है आप उसमें फॉलो नहीं करते हैं, रूल ये कहता है, या हमारे पास वैकेंसी सरप्लस है या कुछ भी है, जनाब सरप्लस है, जितने एडजस्ट उतने तो करिए। लेकिन कोर्ट ने जो आज काम किया, कोर्ट ने कहा कि मुझे लगा कि मेरे घर में 10 साल से जो काम कर रहा है उसे मैं घर का परमानेंट मेंबर बनाऊंगा, और यही क्राइटेरिया अगर जुडिशरी अपने घर में करती है तो भला उस स्टेट में दूसरा क्राइटेरिया या दूसरी यार्डस्टिक कैसे कोई चला सकता है, बड़ा सवाल है।
आता हूँ, आता हूँ, आता हूँ। वरुण, जिस तरह से जेएमसी की बात करें, जम्मू म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के अंदर भी जो डेली वेजर्स लगे हुए हैं, मेयर भी कह चुके हैं कि हम जल्द जो है वो उसे पक्का करने जा रहे हैं, तो क्या जो कोर्ट ने किया है, जो जेएमसी कह रहा है, जो थोड़ी देर पहले बिजली विभाग ने कहा था, क्या बल मिल रहा है इनके प्रोटेस्ट को, इनकी उम्मीदों को कि अब जल्द जो है इनके बुरा दौर जो है वो खत्म होने वाला है?
बिल्कुल आपने सही कहा, अब कहीं ना कहीं एक उम्मीद की किरण जो है वो डेली वेजेस के अंदर जागी। सिर्फ मैं पीएचई के डेली वेजेस की बात नहीं करूँगा, बहुत सारे अन्य विभाग के डेली वेजेस हैं। अगर मैं पीडीडी की बात करूँ, इरीगेशन में डेली वेजेस लंबे समय से प्रदर्शन कर रहे हैं। और जो हाई कोर्ट ने आज जो फैसला सुनाया ना, ये प्रशासन जो इनको दावे करता था कि आपकी जितनी भी डिमांड्स है वो जेन्युइन है, ये उन राजनेताओं के मुंह पर तमाचा जो हाई कोर्ट ने आज जो फैसला सुनाया है, इनकी पोल खोल दिया आज हाई कोर्ट ने, आदेश
आदेश जो उन्होंने दिया आज।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं हाँ आदेश आदेश आता हूँ वरुण, आता हूँ ये आदेश है अपना विशाल, किस तरह से देखते हैं, आपको क्या लगता है, क्योंकि एक लंबा पत्रकारिता का आपके पास एक्सपीरियंस है, काफ़ी समय से आप पत्रकारिता कर रहे हैं और ये वो चेहरे हैं जो मुझे, आपको, वरुण को, हम सबको याद होंगे और बहुत से चेहरे ऐसे हैं जो आंसू बहाया करते थे, आजकल वो नहीं दिखते हैं क्योंकि वो रिटायर हो गए हैं।
दिया, इनकी, इनकी पोल खोल दी इनकी आज। एक चीज़ एक चीज़ एक चीज़ एक चीज़ एक चीज़ ऐड ऑन करना चाहूँगा।
वो अपने आता हूँ वरुण, आ, आ, आता हूँ आपके पास में। विशाल, अभी तक डेली वेजर्स ने कोर्ट का दरवाज़ा नहीं खटखटाया था, क्या आपको लगता है कि जब कोर्ट ने इस तरह का आदेश अपने डेली वेजर्स जो उस विभाग में काम कर रहे थे उनके लिए दिया है, तो एक विकल्प जो है वो डेली वेजर्स के पास, आपको लगता है कि अब डेली वेजर्स को अगर जल्द जो वादा इनके साथ किया गया है पूरा नहीं होता तो कोर्ट का दरवाजा खटखटाना चाहिए?
मैं तो ये कहूँगा कि जो <clears throat> आज आदेश कोर्ट का आया है उसमें भी मैं यही कहूँगा कि बहुत देर कर दी हुजूर आते आते, आप तो पहले आ जाते तो और अच्छा हो जाता, लेकिन देर आए दुरुस्त आए, अब आया है, बहुत अच्छा विकल्प है। आप, मैं ये कह रहा हूँ, देखिए आप किसी भी व्यक्ति को, किसी भी अथॉरिटी को जब चैलेंज करते हैं, आपको कुछ साक्ष्य अपने पास रखने पड़ते हैं, कुछ एग्जाम्पल्स वहाँ पर कोट करनी पड़ती हैं, और इस मामले में डेली वेजेस को कोट करना ही क्या, आपको तो कोर्ट का ही ऑर्डर कोर्ट को जो है वो वापस रिटर्न करना है कि जनाब आपने अपने घर में ऐसा किया, मेरे घर में ऐसा हो रहा है, इसको भी आप ठीक करिए, और ये आपकी जुडिशरी में आता है।
अपने ही फैसले को कैसे पलट पाएगा कोर्ट? वो तो सब ना।
मैं वही तो वही तो आपको कह रहा हूँ। और दूसरी बात यह है, देखिए हमारी सरकारों का ये बहुत बुरा एक रिवाज रहा है कि जब प्रेशराइज होंगे तो काम करेंगे। पीएचई वालों ने ब्लैकआउट किया, रातों रात एडमिनिस्ट्रेशन बैठी, फैसला हुआ कि आपको रेगुलराइज करेंगे, लेकिन गेम क्या की, लिमिटेड उठा के कर दिए, आपकी भी बात होगी, काम भी निपट गया। यानी कि प्रेशराइज करने पर ही काम होता है। अब कुछ डेली वेजेस हैं वो उतना उस लेवल का प्रेशराइज नहीं कर पाते हैं, एसेंशियल सर्विसेज हैं, लेकिन बेटर वे ये है कि अगर उसे जुडिशरी में चैलेंज किया जाए, कोर्ट से आदेश लाया जाए, और वो उनके लिए रास्ता मुझे लगता है कि कोर्ट ने आज खोला है और बहुत बेटर है ये।
वरुण कुछ कह रहे थे आप?
मैं एक चीज़ एक इसमें ज़रूर ऐड ऑन करना चाहूँगा। पीएचई के जो डेली वेजर्स हैं उनमें भी बहुत सारे लीडर जो हैं जो लीड कर रहे थे, उन्होंने भी जो है वो डेली वेजर्स का धोखा किया है। आज वही जो लीड कर रहे थे उस समय, जो लाठियाँ खा रहे थे, जो एडमिनिस्ट्रेशन से बातचीत कर रहे थे, पुलिस से बातचीत कर रहे थे, आज वो लीडर कहाँ हैं? आज वो पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर चुके हैं। सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए उन्होंने डेली वेजेस का यूज़ किया है। आप भी जानते हैं मैं मैं किन की बात कर रहा हूँ, नाम नहीं लूँगा, लेकिन उन्होंने भी जो है वो इन डेली वेजेस का धोखा किया है, इनका फ़ायदा उठाया, अपनी जान पहचान बढ़ाई, तो आज वो पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर चुके हैं। लीडरशिप की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। जम्मू को आज तक कभी भी लीडरशिप नहीं मिली। जम्मू म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की अगर मैं बात करूँगा, बड़े लंबे समय से वो डेली वेजेस प्रदर्शन कर रहे, लेकिन लीडरशिप मिली। मेयर राजेंद्र शर्मा वहाँ पर आए, उन्होंने अपने दम पर जो है वो कहा कि नहीं, अगर ये डेली वेजेस पक्के हो सकते हैं तो क्यों ना इनको पक्का किया जा सकते। लीडरशिप की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। सिर्फ मैं डेली वेजेस की बात नहीं करूँगा, जम्मू को भी लीडरशिप की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। जैसे कि कश्मीर में कितने सारे सारे लीडर हैं, वैसी ही लीडरशिप जो है वो जम्मू को भी चाहिए, तभी जम्मू के मुद्दे जो हैं वो हल हो सकते हैं। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि जम्मू को लीडरशिप की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
विशाल, जिस तरह से इन डेली वेजरों की बात करें, आंसू बहाते हैं, नेताओं की बात करें, यहाँ पर बात आ रही है राजनीति की, आप भी कह रहे हैं, वरुण भी कह रहे हैं, मैं भी कह रहा था, राजनीति की बात आती है, राजनेताओं को तो वोट चाहिए थे ना, उन्हें अपना पर्सनल बेनिफिट था वोट का, उन्होंने लटका दिया, भाजपा ने, पीडीपी ने, कांग्रेस ने, नेशनल कॉन्फ्रेंस में एक दूसरे को कोई ताना नहीं मार सकता है कि हमारी सरकार नहीं आई है, बीच में पैंथर्स पार्टी भी थोड़ी देर के लिए रही है, एक्टिव रही है, लेकिन जो एडमिनिस्ट्रेशन थी यहाँ पर, जो एलजी एडमिनिस्ट्रेशन थी, उनका तो किसी से कोई वोट बैंक की राजनीति थी ना, उन्होंने भी तो इन लोगों का मतलब शोषण ही किया है, क्योंकि काम करवाते रहे सभी विभागों डेली और ये भी कहा गया डेली वेजर्स जो है हर एक विभाग की रीढ़ की हड्डी है।
बीच में एक्टिव रही है।
कैसे देखते हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन ने भी इनका काम नहीं किया?
देखिए रवि, यहाँ पर एक बात हमें समझनी होगी कि हमारी जो गवर्नमेंट को फीडबैक जाती है, हमारी जो ब्यूरोक्रेसी है, हमारे जो ऑफिशियल्स हैं, क्या वो एग्जैक्ट जानकारी आपके टॉप लेवल पे भेजते हैं या नहीं भेजते हैं? क्या वो वहाँ पे फैब्रिकेट नहीं होती? क्या जो इन्फॉर्मेशन मांगी जाती है क्या वो उसी सेंस में वहाँ तक पहुँचती है जहाँ पर उसे पहुँचना होता है? अगर आप मुझसे सवाल पूछेंगे मैं, मैं बोलूँगा नहीं। और यही वजह रही क्योंकि जब इनकी जो जेन्युइन डिमांड है, ठीक है, आप आज कुछ लोगों को देखते हैं वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, जब उनकी रिपोर्ट मांगी जाएगी तो अगर रिपोर्ट ही जाएगी सर ये कुछ ही कुछ ही लोग हैं, इनका मसला जो है वो जल्दी हल हो जाएगा, हमारे पास ये परेशानी है। लेकिन जब आपने असल परेशानी को कभी टॉप लेवल तक पहुंचाया ही नहीं, जो कोर ग्रुप है वहां तक अगर आपकी बात पहुंची ही नहीं, तो आप ये कैसे उम्मीद करते हैं कि ये हल हो पाएगी? तो मसला यहाँ पर यह है कि ब्यूरोक्रेसी, अगर आप देखेंगे आजकल तो ब्यूरोक्रेसी के खिलाफ बहुत गुस्सा लोगों में कि जो चीज़ें प्रोजेक्ट करनी थी वो नहीं की गई और due to some vested interest जो है वो कुछ ऑफिशियल्स ने फाइलें जो है वो ना आगे भेजी ना जानकारी भेजी, और इसीलिए आप हर जगह देखिए आज प्रोटेस्ट चल रहे हैं और अपनी मनमर्जी के फैसले अगर आप देखेंगे कुछ एक फैसले ऐसे हुए जो शायद लोगों को डाइजेस्ट नहीं हो पाए, वो इसीलिए क्योंकि जो आपका ऊपर की क्रीम है, अगर आप एलजी की बात करें या किसी की भी बात करें, वो खुद आकर पर्सनली एक एक चीज़ को रिव्यू नहीं कर सकते, उन्हें रिपोर्ट मंगवानी है। अब बात टिकती है आपकी रिपोर्ट पर कि आपको रिपोर्ट क्या सर्व हो रही है। वो जो रिपोर्ट सर्व हो रही है जनाब, गड़बड़ी मुझे लगता है वहां पे होती है, तो वहां पे थोड़ी करेक्शन की नीड है।
आखिरी मैं आपसे सवाल करूंगा वरुण, कैसे देखते हैं आप, अब कोर्ट ने जो है वो इस तरह का आदेश जारी किया है, फैसला सुनाया है कि वो करने जा रहे हैं, इससे सबक लेकर अब आपको क्या लगता है कि जल्द जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसके भी थोड़े हरकत में आएगी एडमिनिस्ट्रेशन और इन लोगों को पक्का किया जाएगा?
नहीं, मैं कह रहा हूँ कि पॉलिटिकल पार्टीज एक्टिव हो जाएंगी, अब सब के सब अपने क्रेडिट लेने के लिए पहुंच जाएंगे, क्योंकि ये चाहते हैं कि हमारा वोट बैंक खराब नहीं होना चाहिए, क्योंकि 60,000 से ज़्यादा डेली वेजर्स जो हैं वो वोट है जम्मू कश्मीर का। इन्हें पता है कि अगर हमने इनको रेगुलर नहीं किया, इनकी मांगे हमने आगे तक नहीं
साठ हजार डेली वेजर हैं तो उसके पास लाखों लाखों लोग जुड़े हैं परिवार के,
लाखों लोग, फैमिलीज भी हैं उनकी, कम से कम ये 2 लाख का आंकड़ा जाता है अगर मैं इंक्लूडिंग फैमिलीज लगाऊं तो। तो अब ये कहीं ना कहीं ये उनको उनके पास जाएंगे और मुझे लगता, मुझे जहाँ तक मेरी अपना एक्सपीरियंस है, अब ये नेता जो है वो डेली वेजर्स के पास जाने वाले हैं, क्योंकि डेली वेजर्स ने कहा था कि अगर आपने हम हमारे साथ धोखा किया तो हम आपको वोट नहीं देंगे, ये कई बार कह चुके हैं। और एक
आखिरी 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 सवाल मैं विशाल आपसे
में अब तो अब
एक चीज़ एक चीज़ एक चीज़ एक चीज़ मैं इसमें जो है वो ऐड करना चाहता हूँ।
करूंगा।
देश के गृह मंत्री अमित शाह जी राजौरी के दौरे पर वहाँ पर आए, प्रोटेस्ट वहाँ पर हुआ, नारे वहाँ पर लगे, लेकिन मीडिया ने अपना काम सही तरीके से नहीं किया। यहाँ पर फारूक अब्दुल्ला एक छींक मार देता है ना तो एक डिबेट हो जाती है दिल्ली में, लेकिन डेली वेजर्स को आज तक नेशनल मीडिया ने ना ही कवर किया है। हमारे लोकल मीडिया ने तो कवर किया, लेकिन दायित्व बनता था जब अमित शाह की रैली में जब इन्होंने प्रदर्शन किया तो वो भी नेशनल मीडिया को दिखाना चाहिए था। नेशनल मीडिया ने अपना रोल जो है वो अदा नहीं किया, क्योंकि रिपोर्ट जो है, जैसे विशाल ने कहा, रिपोर्ट दिल्ली में जो है वो बहुत नेगेटिव गई है।
बहुत आखिरी सवाल विशाल आपसे मेरा ये रहेगा, सारा खेल शायद पॉलिटिकल पार्टी जो क्रेडिट लेने की और वोट बैंक लेने की कोशिश जो है वो कर रही थी, ये सारा खेल शायद जम्मू कश्मीर और लद्दाख हाई कोर्ट जो है उसने बिगाड़ दिया है। अब क्या लगता है कि अगर नेता का भी कोई काम है इसमें परमानेंट उनको करने का, तो आपको क्या लगता है कि अब नेता भी हड़बड़ाहट में जल्दी से इनका काम हो जाएगा या इनको फिर इंतजार करना पड़ेगा, क्या लगता है?
मुझे लग रहा है आपकी पॉलिटिकल पार्टीज अपने अपने वकील ना ऑफर कर दे फ्री में कि भैया ये हमारे वकील है, ये आपका केस कोर्ट में लड़ेंगे। तो कुल मिलाकर बात यही है कि डेली वेजेस के लिए एक नई रे ऑफ होप है, उम्मीद की नई किरण है, रास्ता सामने है। अब भटकने की बजाय जो है वो इन्हें सीधा वहाँ पर जाकर अटकना चाहिए जहाँ पर कोर्ट है, और वहाँ कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाएं और वहाँ पर कोर्ट को कोर्ट की ही मिसाल दें कि जनाब आपका इलाका है, आपकी जुडिशरी है, आपकी जुरिडिक्शन है, आपने अपने घर में अगर ये नियम बनाया, क्राइटेरिया बनाया, तो फिर हमारे घर में ऐसा क्यों नहीं? इसका या तो जवाब दीजिए या फिर काम कीजिए।
बहुत बहुत शुक्रिया विशाल।
जी शुक्रिया।
वरुण, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया।
ये मेरे सहयोगी थे दो, विशाल शर्मा और वरुण शर्मा, और आज हमने डेली वेजर्स के मामले को लेकर डिबेट किया और ये डिबेट करना बेहद ज़रूरी है क्योंकि मीडिया निष्पक्ष रहता है, किसी का पक्ष नहीं लेता है, लेकिन शायद अब बहुत से मीडिया के लोग भी जो उन डेली वेजर्स को कवर कर रहे हैं, मैं उन मीडिया कर्मचारी कर्मी जो है उनकी बात कर रहा हूँ, शायद वो भी चाहते हैं कि अब इन डेली वेजर्स को इंसाफ जो है वो मिल जाना चाहिए। और शायद डेली वेजर्स को लेकर जो लोग, जो सियासी पार्टियाँ, जो सियासी लोग जो हैं वो वोट बैंक की राजनीति खेल रहे थे और उसका सारा खेल जो है वो हाई कोर्ट जो है उसने ख़राब कर दिया है। अब देखना यह है कि इससे संज्ञान लेकर एडमिनिस्ट्रेशन क्या इन लोगों को पक्का करती है या फिर ये डेली वेजर जो हैं वो कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाती हैं और वहाँ से इन लोगों को इंसाफ मिलता है। इस सब को लेकर आप अपनी राय किस तरह से रखते हैं, कमेंट बॉक्स खुला है, वहाँ पर राय ज़रूर रखिए। फिलहाल मुझे दें इजाज़त, मगर आप देखते हैं यूएनटी। नमस्कार।